Hello student, good morning. हम डिस्कस कर रहे थे पोटैटो क्रॉप आलू के बारे में, जो वेजिटेबल थे आलू। और हम फिर आज इसमें हम डिस्कस करेंगे कि कैसे कल्टीवेशन किया जाए आलू का। तो कल्टीवेशन में या इसको एग्रोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी कहते हैं कि क्या क्या कृषि क्रियाएँ हैं, उनको स्टेप बाय स्टेप हैं करते हैं कि एक तो क्या है क्लाइमेट क्या चाहिए आलू की खेती के लिए, कल्टीवेशन के लिए। दूसरा इसका प्रिपरेशन ऑफ फील्ड या land treatment, time of sowing, दूसरे बीज के कैसे तैयारी, कौन सा बीज कैसा चाहिए, इसके बाद में इसमें क्या क्या समय समय पर कैसे खाद डाले जाएँ, उपयोग किया जाए, कब इसकी निराई गुड़ाई की जाए, क्या क्या इरिगेशन, कब पानी दिया जाए और कब इसको भूमि से इसका प्लांट की निकाला जाए। इन सब की बात हम इस आज इस क्लास में करेंगे। तो ये तो बात बताई थी कि क्योंकि ये आलू है काफ़ी मात्रा में देश में उगाया जाता है और एज ए जो किसान है as a as a cash crop नकदी फसल जैसे इसको उगाते हैं और नकदी फसल उगाने में काफ़ी किसान को ये काफ़ी फ़ायदा भी देती है। तो आज हम बात करेंगे इस क्लास में आलू की खेती का या आलू को कैसे खेती करी जाए या कैसे कल्टीवेट किया जाए। तो इसको बात पिछले उसमें हमने बात कर ली थी इसके क्लाइमेट की, और क्लाइमेट में ये था कि इसको जो टेम्परेचर चाहिए वो 15 टू 21 डिग्री सेंटीग्रेड और इसके जो चाहिए क्या कहते हैं टेम्परेचर तो चाहिए 15 to 21 degree centigrade, rainfall 50 to 75 और जो इसके लिए पीएच सॉइल चाहिए seven six to seven pH वाली सॉइल चाहिए। तो ये बात हो गई थी हमारे क्लाइमेट। आज हम स्टार्ट करेंगे कि कैसे इसके कैसे इसके लिए खेत कैसे तैयार करे जाएं। तो आलू के जो खेत के लिए जो है जुताई सबसे बात है कि काफ़ी बार हल चलाना पड़ता है, दो तीन बार कम से कम इसको देसी हल से जुताई करें या या ट्रैक्टर से काफ़ी अच्छी तरह से खुद करा जाता है, जिससे कि जो मिट्टी है वो खूब अच्छी तरह से भुरभुरी हो जाए, भुरभुरी हो जाए। और फिर इसको जो इससे फिर जुताई करके पाटा से एक पाटा लगा देते हैं, जिससे कि वो उनकी मिट्टी के जो ढेले हैं या बड़े बड़े जो हों वो भी एक से समान हो जाए, समतल हो जाए। इसका जो जुताई का समय जो में ही उस टाइम कुछ दवाई हैं जैसे फोरेट, एड्रिन या हेप्टोक्लोर हैं, उस टाइम उसी टाइम मिट्टी में मिलाकर हल जला लिया जाता है। अब है कि टाइम ऑफ सोइंग क्या है, टाइम ऑफ़ सोइंग के लिए अलग अलग क्षेत्र हैं, जो मैदानी भाग में लग रहा कल्टीवेशन हो रहा है या उत्तरी पहाड़ी क्षेत्र में या नीलगिरी की पहाड़ियों में तो जो बुवाई का समय है वो अलग अलग है। जैसे कि मैदानी भाग में सितंबर से जनवरी में सोइंग टाइम है, उत्तरी पहाड़ी प्रदेश में मार्च अप्रैल है है इसका सोइंग टाइम, और जो नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर जो इसका सोइंग टाइम है अप्रैल, अगस्त व जनवरी, क्योंकि ये लगातार तीन फसलों के लिए है इनका जो टाइम है। नीलगिरी की पहाड़ियों में इसकी जो फसल है वो लगातार होती रहती हैं और उनमें तीन फसलें लेते हैं किसान उसमें, अप्रैल में, अगस्त में और जनवरी में। तो ये तो इसका हो गया सोइंग टाइम। अब है कि किस तरह से किसान इसमें जो बीज हैं, आपको बताया था पहले पिछली क्लास में कि इसमें जो फ्लावर होते हैं, फ्लावर के बाद में फ्रूट बनते हैं और उनमें सीड का निर्माण नहीं होता। तो अब सीड तो नहीं निर्माण होने की वजह से जो आलू है वो इसका जो ट्यूबर है, जो मेन फल है, उसके द्वारा ही प्रोपोगेट किया जाता है और उसी को वो सीड जैसे जो टुकड़े हैं, जैसे कि आलू का जो पता है ना वेजिटेटिव प्रोपोगेट, तो जो ट्यूबर है उस ट्यूबर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं और काटने के बाद में ये ये जो ट्यूबर दिख रहे हैं आपको इसमें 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 चित्र में दिख रहे हैं नीचे की तरफ, ये छोटे छोटे टुकड़े को काट के इनके टुकड़े का आलू के ये टुकड़े ही इनके बीज कहलाते हैं। और प्रत्येक जो टुकड़ों में कम से कम जो एक काटे हैं उनमें एक आई ज़रूर होना चाहिए, आँख लाइक स्ट्रक्चर होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो ट्यूबर हैं इनमें ही जो आइज़ हैं इनसे ही वो निकलते हैं और जितनी इसमें फ्लावर आई होंगे उतने प्लांट को तैयार, उतने सीड से तैयार हो जाएँगे। अब है कि आलू की जो बुवाई के लिए पहले जो है निकालते हैं, जो स्टोरेज में जो आलू रखा रहता है उसको एकदम से किसान निकाल के सीधे उसको सोइंग के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पहले उसको बाहर निकाल के खुले व ठंडे छायादार स्थान में रख के सुखाया जाता है। फिर बुवाई से 24 घंटे पहले इसके जो आँख युक्त निकले छोटे छोटे टुकड़े हैं जिनमें कि आँख ज़रूर प्रेजेंट हो, उनको 2.5 से 3.5 सेंटीमीटर काट काट के बीज तैयार कर लिए जाते हैं। और फिर बुवाई के एक दिन पहले इनके आलू के जो कटे हुए टुकड़े हैं या जिनको हम सीड कह रहे हैं, सेप्टोसाइक्लिन व बोरिक एसिड से ट्रीटेड करके सुखा लेते हैं और फिर इसको भूमि में ऐसे बीज की अब जैसे इसको लगाया जाता है। तो ये तो सीड हो गया। अब यह है कि आलू को किस तरह दो विधियों द्वारा सोइंग किया जाता है, दो मेथड है इसके। पहला जो मेथड है हल चलाकर जो करते हैं किसान, फिफ्टी पचास पचास सेंटीमीटर के दो बना लेते हैं और प्रत्येक रो में जो है जो गहराई है वो सिक्स टू एट सेंटीमीटर में और उनकी गहराई में आलू का जो है बीज है, जिसको टुकड़ा है, जिसको हम कह रहे हैं पीस है, उसको ज़मीन में दबा दिया जाता है और फिर दो पंक्तियों के बीच में वो कहते हैं हल चला देते हैं। इतना दूरी होना चाहिए कि बीच में उनके हल भी चल सके। दूसरी विधि जो है, दूसरी विधि में ये है कि फिफ्टीन टू ट्वेंटी सेंटीमीटर ऊँची की डोलियाँ रो बना देते हैं ऊँची ऊँची, और उनमें सिक्स टू एट सेंटीमीटर की गहराई में तीस सेंटीमीटर की दूरी पर एक एक बीज को दबा दिया जाता है। तो दबाने के बाद में इसको इस तरह से फिर उसमें से धीमे धीमे जर्मिनेट निकल के प्लांट निकल के आ जाते हैं। अगर हम कहें कि इसमें क्या क्या खाद डालना चाहिए, फर्टिलाइज़र कौन कौन से डालने चाहिए, तो आलू की बुवाई के एक माह पूर्व में seven to eighty percent, seventy to eighty percent प्रति हेक्टेयर गोबर की सड़ी हुई खाद देकर अच्छी तरह में मिट्टी में मिला दी जाती है। इसके इसके अलावा अगर कोई है one fifty kilogram nitrogen, sixty kilogram phosphate व सिक्सटी किलोग्राम पोटाश भी प्रति हेक्टेयर से भी मिला देते हैं अगर उनको अच्छी फसल लेनी है। तो ये तो हो गया कि कौन कौन से इसमें खाद डालें। और ये जो सब हैं ये इसके मात्रा में खाद डालने के बाद मात्रा जो है बुवाई के तीस से पैंतीस दिन बाद मिट्टी जब चढ़ाई जाती है, इनकी रूट्स जो हैं उनके अंदर दबा के तभी उसमें मिला दे, मिलाना चाहिए किसान को। समय समय पर जो वीडिंग है, निराई या गुड़ाई और मिट्टी चढ़ाना, तीन काम इसमें बहुत ज़रूरी है कि जब फसल नीचे ग्रो हो जाए तो उसमें निराई करी जाए, उसमें जो एक्स्ट्रा वीडिंग या जो खरपतवार निकल आए उनको निकाला जाए और उसी समय उसमें प्लांट के ऊपर लीव जो है निकाल के उनको अलग दबा के उनके पौधों पर मिट्टी चढ़ानी चाहिए, चढ़ाना चाहिए और इसके जो खरपतवार हैं वो भी निकाल देना। उसी टाइम अगर किसान चाहें तो कुछ ऐसे वीडिसाइड्स हैं वो भी इसमें मिला सकते हैं। इरिगेशन की बात करें कि क्या क्या वो हैं, समय समय पर कब इनको पानी देना चाहिए, तो आलू की जो खेती के लिए कम से कम टेन टू फिफ्टीन मतलब दस से पंद्रह तक इरिगेशन या सिंचाई आवश्यक होती है। जो पहली सिंचाई अगर हम बात करें तो पहली सिंचाई है बीजों को जब वो अंकुरित होते हैं, जब जर्मिनेट होते हैं, निकलने वाले होते हैं, उसी टाइम कर देनी चाहिए। उसके बाद जब दूसरी प्रथम सिंचाई के पश्चात जो मिट्टी जो हल्की मिट्टी में सात से दस दिन में और भारी मिट्टी में दस से पंद्रह दिन के पश्चात सिंचाई करना, मतलब इंटरवल में अगर आपकी हल्की मिट्टी है, एक बार तो सोइंग का टाइम कर दी सिंचाई, इरिगेट कर दिया, उसके बाद में सात से दस दिन अगर हल्की मिट्टी है और भारी मिट्टी है तो दस से चौदह दिन के इंटरवल में लगातार पानी की क्रॉप में आवश्यकता होती रहती हैं। देना चाहिए मतलब किसान को। और जब ये फल पकने लगते हैं, इसमें फ्रूट कंद जो है ट्यूबर बन जाते हैं और वो बड़े होने लगते हैं, बनने के बाद में बस ये है कि जब बन जाए तब सिंचाई को जब निकालने उसके पंद्रह दिन तक से पहले सिंचाई बंद कर देनी चाहिए, क्योंकि उस टाइम अगर उस टाइम पानी दिया तो जब मिट्टी में अगर मॉइस्चर होगा, नमी होगी, तो जब इसके जो कंद हैं जो निकाले जाएँगे तो इनके अंदर जो वातरंध्र हैं वो बंद हो जाएँगे और बंद होने से जब उनको खेत से निकाले जाएँगे तो उनको सड़ने वगैरह गलने की गलने के चांसेस हो जाते हैं कि भाई सल उसमें सड़ जाएँगे। तो इस टाइम जब फसल पक जाए उस टाइम ये है कि पन, उसके पहले पंद्रह बीस दिन पहले इनको किसान को इसके अंदर पानी नहीं देना चाहिए। तो ये तो बात हो गई कब कब इसकी सिंचाई करनी चाहिए। अब आलू की अगर खुदाई की बात करें कि आलू को कब खोदना चाहिए, तो खोदने के लिए कब निकालने चाहिए, तो इस टाइम क्या होता है कि जब आलू अंदर ट्यूबर बन गए हैं उस टाइम क्या होता है कि जो पत्तियाँ हैं वो पीली पड़ के सूखने लगती हैं। और सूखने में क्या होता है, जब सूखने लगे तो उनके पौधों के तनों को निकाल कर पत्तियों तनों काट के अलग कर देना चाहिए, पर उसी टाइम उनके जो ट्यूबर हैं उनको बाहर नहीं निकालना चाहिए। इस टाइम जो है उनके काफ़ी बड़े हो जाते हैं साइज़, और उसके दस पंद्रह दिन बाद ही खुदा खुदाई करके उनको ट्यूबर निकालने चाहिए, कंदों को बाहर निकालना चाहिए। जब फसल इसके ऊपर का पोर्शन हटाने के दस पंद्रह दिन बाद इसके अंदर से मिट्टी से निकालें। इससे क्या हो जा होता है कि उनके कंदों में जो ट्यूबर है उसमें मजबूती आ जाती है, हार्डनेस आ जाती है, और जिसकी वजह से वो काफ़ी लंबे समय तक सुरक्षित रह सकते हैं, उनमें किसी प्रकार की कोई बीमारी नहीं लगती। तो और जो खुदाई का बुवाई के जब सोइंग के टाइम से लेके हार्वेस्टिंग टाइम, मतलब आलू की फसल जो है खुदाई से बुवाई के तीन माह बाद, मतलब कम से कम तीन से साढ़े तीन महीने के अंदर है जो फसल पककर तैयार हो जाती है। पककर तैयार मतलब उसमें ट्यूबर अच्छी तरह से बन जाते हैं और काफ़ी बड़े आकार के बन जाते हैं। तो ये तो है हो गई कि किस तरह से आलू की खेती करें, किस तरह से हम आलू को कल्टीवेट करें, क्या कैसे खेती हो, ये बात हो गई। अब इसमें जो हम है कि अब क्या इसके फसल तो हो गई, पर इसके अलावा भी भाई क्या आ, कैसी यील्ड उपज कैसी हो जाए, इसका स्टोरेज कैसा किया करा जाए, इम्प्रूव वैरायटी कौन कौन सी हो, क्या क्या हम इसका क्रॉप प्रोटेक्शन कैसे करें, क्योंकि बहुत सारी बीमारियाँ भी लगने के चांसेस होते हैं, बीमारियाँ भी लगती हैं, और फिर क्या क्या इसके यूजेस हैं। तो बात यह है कि कैसे स्टोरेज करें, कौन कौन सी इम्प्रूव वैरायटी है, क्रॉप प्रोटेक्शन कैसे हम फसल का संरक्षण करें और कैसे इसका क्या क्या उपयोग है, हम इन सब बातों को जो करेंगे डिस्कस करेंगे अगली क्लास में।
बच्चों तो ये आपके समझ में आ गया कि क्या जो है आलू किस तरह से इसका निकाले हैं, ज़मीन से कब निकालना चाहिए, फसल के पकने के बाद 10-15 दिन के बाद में जो वेजिटेटिव क्रॉप है वेजिटेटिव प्रोपोगेट करती हैं, ट्यूबर जो है ट्यूबर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया जाता है और उस ट्यूबर में ये ध्यान रखना है कि उसमें हर ट्यूबर में एक आँख जो है स्ट्रक्चर है, आँख लाइक स्ट्रक्चर है वो इसके अंदर होनी चाहिए और उसका जो साइज़ है वो छोटा छोटा 2.5 टू 3.5 सेंटीमीटर तक के साइज़ होना चाहिए। और अलग अलग क्षेत्र में जो सोइंग टाइम है वो भी अलग अलग है। मैदानी भाग में इसका सोइंग टाइम अलग है, उत्तरी पहाड़ी प्रदेश में सोइंग टाइम अलग है और जो नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं इसमें इसका सोइंग टाइम अलग है। तो ये जो है कृषि क्रियाएँ या जिसको हम कहें कल्टीवेटेड कैसे किया जाए, प्रोपोगेट कैसे किया जाए, वो है ये आलू के बात फसल का। अब हम जो बात करेंगे पिछले अगले क्लास में, वो बात करेंगे क्रॉप का प्रोटेक्शन कैसे करें, कौन कौन से इसमें बीमारियों से कैसे बचाएँ और कौन कौन सी आलू की वैरायटी इम्प्रूव वैरायटी है और क्या क्या इसके उपयोग है, वो हम बात करेंगे अगली क्लास में। ओके बच्चों, thank you, thank you very much.